हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है दोस्तों, फिर से आप लोग धमाकेदार वीडियो लेके आए। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं trigonometry chapter number 8 exercise 8.1 में दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 से क्वेश्चन नंबर 8 तक मैं सॉल्व कराना सिखाऊंगा दोस्तों, वो भी इजी सिंपल वे में। और दोस्तों कहना चाहूंगा, इससे पहले वाले वीडियो में आप लोगों को सिखाया गया है कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के फॉर्मूले को कैसे याद कर पाओगे इजीली, किस तरह से हर एक सम को इजी कंसेप्ट वे में आराम से सॉल्व कर पाओगे, सारा कुछ सिखाया हुआ है। तो पहला वीडियो नहीं देखा है तो वो वीडियो देख लीजिए, उसके बाद ये वीडियो में आइए तो ही आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे पहले देखिए यहां पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 में क्या दिया हुआ है। यहां पर दिया है दोस्तों if angle A and angle B are acute angle. Acute angle मतलब क्या होता है दोस्तों, 90 डिग्री से जो कम होता है उसे हम बोलते हैं एक्यूट एंगल। क्लियर हो गया, आगे बढ़ते हैं। यहां पर लिखा है such that cos A is equal to cos B, मतलब गिवन में दिया है cos A is equal to cos B दिया है, ठीक है। Then so that angle A equal to angle B, मतलब ये प्रूफ that type का सम है, ठीक है। सम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको यहां पर गिवन लिखना है, तो गिवन के अंदर मैं यहां पर लिखने जा रहा हूं कि angle A and angle B are acute angle दिया हुआ है, और साथ में दोस्तों यहां पर cos A equal to cos B। तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ मैं ये लिख लेता हूं cos A equal to cos B मुझे यहां पर गिवन में दिया हुआ है, ठीक है। यहां पर प्रूफ क्या करना है, तो टू प्रूफ में मैं लिखूंगा यहां पर कि angle A is equal to angle B, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहां पर प्रूफ लिख दिया मैंने। अब दोस्तों डायग्राम बनाएंगे ना हम लोग तो सम इजी हो जाएगा। तो डायग्राम में यहां पर एक ड्रॉ कर देता हूं इस तरह से, खूबसूरत सा डायग्राम ड्रॉ कर दिया, ट्रायंगल देखिए। अब दोस्तों प्रॉब्लम ये है कि एंगल के जो फिगर में जो अल्फाबेट होता है वो कैसे लिखेंगे। तो यहां पर ए और बी दोस्तों एक्यूट एंगल दिया है, तो एक्यूट एंगल ऐसे ही नहीं दिया है, वो हिंट दे रहा है। हिंट ये दे रहा है कि 90 से कम, मतलब ये 90 डिग्री के जगह पर ए और बी तो नहीं आएगा, तो यहां पर क्या आएगा, सी आएगा, और ए यहां पर आ गया और यहां पर बी आ गया। इतना क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब यहां पर दोस्तों लिया है कॉस ए, तो यहां पर लिखता हूं मैं कॉस ए। अब ए पे अगर खड़े हो जाओगे आप, ए पे अगर खड़े हो जाओगे तो सामने वाली साइड क्या होगा दोस्तों, ऑपोजिट होगा, ठीक है। लेकिन कॉस का Formula क्या है, कॉस का Formula होता है एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो सामने वाली साइड अगर ऑपोजिट है तो 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस, बचा क्या दोस्तों, एसी बचा है, तो एसी क्या होगा, एडजेसेंट होगा। तो यहां पर कॉस ए का Formula लिख देता हूं मैं सिंपल तरीके से। Formula होता है दोस्तों एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो एडजेसेंट कौन सा होगा दोस्तों, एडजेसेंट होगा एसी होगा और हाइपोटेनियस एबी होगा। ये लिख दिया मैंने, ये मेरा रिजल्ट वन, रिजल्ट वन लिख दिया। अब दोस्तों कॉस बी की तरफ जाएंगे हम लोग, तो कॉस बी क्या होगा दोस्तों, Formula वही होगा, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस, राइट। तो बी पे खड़े होंगे, अगर अगर बी पे खड़े होंगे तो सामने वाला एसी जो है दोस्तों वो क्या हो जाएगा, ऑपोजिट हो जाएगा, राइट। लेकिन दोस्तों हमें एडजेसेंट लेना है तो सामने वाला ये जो सी के सामने है वो हाइपोटेनियस है, तो बीसी क्या होगा, बीसी आपका हो जाएगा एडजेसेंट हो जाएगा। तो यहां पर लिखूंगा मैं बीसी और यहां पर हाइपोटेनियस दोस्तों एबी है, ठीक है। ये मेरा रिजल्ट टू हो गया, इतना क्लियर। अब दोस्तों रिजल्ट वन और टू से हमें क्या मिलेगा, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले यहां पे लिखता हूं मैं from, from first and second, first और सेकेंड से हमें क्या मिलेगा, तो लिखता हूं यहां पर from first and second we get. देखो दोस्तों यहां पर लिख देता हूं दोनों इक्वल है, कॉस ए और कॉस बी इक्वल है, तो यहां पर रिजल्ट जो मिला है वो मैं रिजल्ट आमने सामने लिख दूंगा, AC upon A B is equal to B C upon यहां पर ए बी लिख दिया, इतना क्लियर। और दोनों के डिनोमिनेटर दोस्तों क्या है, सेम टू सेम है, ए बी और ए बी, तो अपने आप डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएगा और बचेगा क्या दोस्तों, बचेगा यहां पर A C is equal to B C. अब बोलोगे सर प्रूव क्या करना था और कहां पर लाकर छोड़ दिया, हमें प्रूव करना था angle A equal to angle B prove करना था, और आपने यहां पर लिख दिया AC equal to BC, क्या कर दिया, सम सॉल्व हो गया डियर स्टूडेंट। देखिए क्या है, हम इजीली लिख लेंगे यहां पर एसी है तो यहां पर लिख देंगे angle B is equal to angle A. कैसे आया, कैसे आया बताता हूं। देखिए यहां पर नाइन्थ स्टैंडर्ड में एक हमने आ, आप समझ लीजिए एक चीज पढ़ा था हमने, याद है नहीं याद है? देखो क्या पढ़ा था हमने, यहां पर लिखेंगे because angle opposite, angle opposite to equal sides are equal, ये रीजन लिख दिया आपने, मतलब ये वैलिड हो गया। Therefore angle A is equal to angle B. बोलो समझ में आया? समझ आया हो दोस्तों तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों आपका एक कमेंट हमें इतना मोटिवेट करता है जिसलिए दोस्तों ऐसे ऐसे वीडियो आपके लिए हम बना सके, राइट। अब दोस्तों ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर लेना चाहो तो, ठीक है। अब आगे बढ़ते दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन दोस्तों काफी आपको खतरनाक और बहुत बड़ा सम लगेगा, लेकिन दोस्तों बहुत ही सिंपल वे में आपको सॉल्व करना सिखाऊंगा, टेंशन बिल्कुल मत लीजिएगा। अब दोस्तों यहां पर दिया है cot theta equal to seven upon eight और आपको फाइंड करने बोला है यहां पर रोमन लेटर वन और टू दिया है। रोमन लेटर वन काफी बड़ा लग रहा है, लेकिन रोमन लेटर टू बहुत छोटा सा है, ठीक है। तो यहां पर दोस्तों डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट होगा, डायग्राम ड्रॉ करना होगा आपको। तो यहां पर आप देखोगे कॉट थीटा सेवन अपॉन एट है, तो शायद ये सम उस सम की तरह नहीं है। Question number third fourth fifth किया था हमने, वैसे तो है। तो यहां पर सुंदर सा एक डायग्राम ड्रॉ कर लेंगे। देखिए यहां पर एक सुंदर सा डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूं, इस तरह से डायग्राम ड्रॉ कर लिया मैंने, ध्यान दीजिएगा, ये डायग्राम ड्रॉ कर लिया मैंने।
चलो यहां पर एक दिया है, सिंबल दिया है, थीटा दिया है, तो थीटा को मैं यहां पर लिख देता हूं इस तरह से। अब यहां पर अल्फाबेट ए और यहां पर बी और यहां पर सी लिख दिया, इतना क्लियर हो गया है। अब क्या करेंगे, ध्यान से सुनना और समझना। अब यहां पर जो cot theta equal to seven upon eight दिया, इसको स्प्लिट करेंगे। तो यहां पर लिखता हूं दोस्तों कि cot theta equal to formula क्या होगा, कॉट थीटा का अगर Formula याद नहीं है तो टेन का याद करो। टेन का क्या था, ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट था। तो यहां पर लिखेंगे दोस्तों ऑपोजिट अपॉन एडजेसेंट, मैंने ये लिख दिया, राइट। अब लेकिन सही है कि गलत है? गलत है, क्योंकि ये तो टेन का है, हमें क्या करना है, हमें कॉट का लिखना है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, ऑपोजिट करना पड़ेगा। मतलब कहने का ये है कि दोस्तों जो ऑपोजिट ऊपर लिखा उसको नीचे लिखना है। तो यहां पर लिखने जा रहे हैं हम लोग एडजेसेंट अपॉन ऑपोजिट, Formula बन गया। अब दोस्तों थीटा के सामने वाला, थीटा के सामने वाला क्या है, ए बी है, तो ऑपोजिट ए बी हो गया, तो नीचे लिखेंगे यहां पर ए बी, एडजेसेंट क्या होगा, बी सी होगा, क्योंकि 90 के सामने वाला क्या होता है, हाइपोटेनियस होता है, तो यहां पर मैंने बी सी लिख लिया। अब दोस्तों सेवन अपॉन एट जो दिया हुआ था उसे मैंने यहां पर लिख लिया। अब मुझे इतना पता चल गया है कि बीसी का वैल्यू क्या है दोस्तों, सेवन है, तो बीसी का वैल्यू यहां पर सेवन लिख दिया मैंने। एबी का वैल्यू क्या होगा, आप देखिए यहां पर एबी का वैल्यू एट दिया है, तो यहां पर मैं एट लिखूंगा। अब मुझे एसी का निकालना है, क्योंकि दोस्तों पहले पार्ट में आपको सिखाया था मैंने कि ट्रायंगल के तीनों साइड होना बहुत जरूरी है, और कोई भी ट्रायंगल जिसमें नाइंटी डिग्री हो, प्रिंसिपल ऑफ पाइथागोरस से आप इजीली फाइंड कर पाओगे। प्रिंसिपल ऑफ पाइथागोरस बोलता है कि 90 के सामने वाला हाइपोटेनस को ले लो यहां पर, तो AC square equal to यहां पर AB square plus BC square. तो एसी दोस्तों क्या है, एसी का वैल्यू क्या है, तो एसी का वैल्यू यहां पर कुछ भी नहीं है, फाइंड करना है तो मत लिखो यहां पर। एबी का वैल्यू क्या है, एट है, तो एट का स्क्वायर, बीसी का वैल्यू सेवन है तो सेवन का स्क्वायर। तो अब उसको मैं स्क्वायर करूंगा, देखो तो एट एट जा कितना होगा, सिक्सटी फोर होगा, सिक्सटी फोर लिख लिया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होगा। अब दोस्तों AC square equal to, अब दोनों को प्लस करना पड़ेगा, तो नाइन प्लस फोर कितना होगा दोस्तों, नाइन प्लस फोर थर्टीन होगा, तो थ्री यहां पर कैरी वन, सिक्स प्लस फोर कितना होगा आपका टेन होगा, टेन प्लस वन इलेवन, तो वन हंड्रेड थर्टीन। तो एसी का वैल्यू क्या होगा दोस्तों, रूट वन वन थ्री। अब रूट से घबराइएगा मत कि रूट आ गया मतलब सम डिफिकल्ट होगा, सम डिफिकल्ट नहीं होगा, एक एक चीज बारीकी से सिखाऊंगा आपको जिससे ट्रिग्नोमेट्री आपको आसान लगने लगे, राइट। अब ये लिख लिया मैंने, तो यहां पर लिख देता हूं रूट वन वन थ्री आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों मुझे क्या करना पड़ेगा, मेरे को साइन फाइंड करना पड़ेगा, फिर यहां पर कॉस फाइंड करना पड़ेगा, तभी तो मतलब पूरा मसाला रेडी करेंगे उसके बाद कुकिंग करेंगे, राइट। तो यहां पर मैं निकालता हूं साइन।
तो यहाँ पर साइन थीटा, साइन का Formula क्या है? सन ऑफ हेमंत, पहले पार्ट में सिखाया था, सन मतलब एस, तो यहाँ पर एस, सन ऑफ हेमंत, तो यहाँ पर ओ मतलब यहाँ पर ऑपोजिट होगा, ये मेरा हाइपोटेनियस हो जाएगा, राइट। तो थीटा के सामने वाला क्या होगा दोस्तों? ए बी होगा, ए बी मतलब ऑपोजिट, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पर मैं खड़ा हूं, मेरे सामने वाला जो भी होगा वो मेरे ऑपोजिट होगा। तो यहाँ पर देखिए थीटा दिया है तो थीटा के सामने वाला क्या होगा? ए बी आपका ऑपोजिट हो जाएगा। अब हाइपोटेनस क्या है आपका? यहाँ पर ए सी है, ए बी का वैल्यू 8 है और यहाँ पर रूट वन वन थ्री लिख दिया मैंने। इतना क्लियर हो गया। अब दोस्तों मुझे कॉस निकालना है तो यहाँ पर कॉस थीटा लिख देता हूं। अब कॉस थीटा का Formula क्या है? केम अहमदाबाद हरीडली, तो केम अहमदाबाद मतलब अहमदाबाद का ए, हरीडली का एच, तो ये हो गया एडजेसेंट, ये हो गया हाइपोटेनियस। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, थीटा के सामने वाला अगर ऑपोजिट है और ये मेरा हाइपोटेनियस है तो ये मेरा क्या हो जाएगा? ये मेरा हो जाएगा एडजेसेंट। तो यहां पर लिखेंगे हम लोग BC अपॉन यहां पर AC। तो BC का वैल्यू क्या होगा दोस्तों? 7 होगा, तो यहां पर 7 लिखा, AC का वैल्यू 113। ये मेरा मसाला रेडी हो गया। अब सम करने जाएंगे हम लोग। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, सबसे पहले मैं फर्स्ट जो रोमन लेटर दिया है उसे मैं बाद में कराता हूं, पहले मैं यहां पर आपको सेकेंड सम सॉल्व कर बताता हूं। सेकेंड देखो बहुत आसान है। सेकेंड में क्या होगा, देखो यहां पर लिखूंगा मैं कॉट स्क्वायर थीटा, यहां पर सेकेंड रोमन लेटर लिख देता हूं मैं, ठीक है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, एकदम ध्यान दीजिए, बहुत ही कमाल का समय। अब कॉट स्क्वायर थीटा है, लेकिन पहले से ऑलरेडी कॉट थीटा का वैल्यू दिया हुआ है, यहां पर सेवन अपॉन एट दिया है, तो यहां पर दोस्तों सेवन अपॉन एट लिखूंगा, लेकिन दोस्तों यहां पर स्क्वायर दिया है तो इसका स्क्वायर कर दूंगा। तो सेवन का स्क्वायर क्या होगा? 49 होगा, तो यहां पर लिखूंगा 49, और 8 का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों? 64 होगा, तो यहां पर मैं 64 लिखूंगा। और देखिए ये हो गया मेरा रोमन लेटर सेकेंड का आंसर, बहुत ही सिंपल वे में आ गया है। अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों रोमन लेटर 1 की तरफ। रोमन लेटर 1 को हम सही से पहले लिख लेंगे पहले, तो यहां पर मैं पीछे साइड में लिखने जाता हूं। इससे पहले दोस्तों मैं नेक्स्ट स्लाइड चेंज करूं, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, तो देखिए रोमन लेटर 1, नेक्स्ट स्लाइड में लिखता हूं रोमन लेटर 1 का मैं क्या दिया है दोस्तों, यहां पर आप देखोगे तो यहां पर 1 प्लस साइन और ब्रैकेट में 1 माइनस साइन, तो यहां पर लिखता हूं मैं 1 प्लस साइन थीटा ब्रैकेट और फिर ब्रैकेट में 1 minus sine theta whole upon, divide में होल अपॉन क्या दिया है दोस्तों यहां पर 1 प्लस कॉस और 1 माइनस कॉस थीटा। तो यहां पर लिखता हूं मैं 1 प्लस यहां पर कॉस थीटा, ठीक है, और यहां पर 1 माइनस यहां पर कॉस थीटा मैंने लिख दिया मैंने। इतना क्लियर हो गया, एकदम सिंपल। अब दोस्तों उसको शॉर्टकट ट्रिक सिखाता हूं आपको मैं।
आपको पता है एट स्टैंडर्ड से एक आइडेंटिटी आप सीख के आ रहे हो, A square minus B square क्या होता है, आइए बताता हूं। यहां पर A square minus B square का आइडेंटिटी होता है, Formula होता है, क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, मतलब एक बार प्लस एक बार माइनस। तो दोस्तों आप ध्यान दोगे यहां पर जो दिया हुआ है कुछ इस तरह से दिया है, एक बार प्लस एक बार माइनस, तो क्या आप इस फॉर्म में बदल सकते हो? हाँ बिल्कुल बदल सकते हैं हम लोग। तो यहां पर वन प्लस साइन और वन माइनस साइन को यहां पर लिख लेता हूं, वन माइनस यहां पर साइन स्क्वायर थीटा लिख लेता हूं, ठीक है। अब वन प्लस कॉस और वन माइनस कॉस को मैं one minus cos square theta लिख लेता हूं। मैं यहां पर one minus cos square theta इतना लिख दिया। अब मैं वैल्यू पुट करूंगा मैं, तो आप देखोगे पिछले स्लाइड के अंदर साइन का जो वैल्यू था क्या था, eight upon under root one one three. तो यहां पर लिखने जा रहा हूं दोस्तों वन माइनस एट अपॉन रूट में वन वन थ्री, और इसका मैं स्क्वायर कर दूंगा, ठीक है। अब नीचे क्या है दोस्तों, यहां पर कॉस है और कॉस का वैल्यू क्या था, seven upon under root one one three. तो यहां पर seven upon under root one one three का होल स्क्वायर, इतना क्लियर। अब ध्यान दीजिएगा हर एक चीज में दोस्तों, क्योंकि देखो अगर आप ध्यान से पढ़ोगे सबको अगर, तो इजीली आप सॉल्व कर पाओगे। तो यहां पर देखो नीचे ये जो दिया है वन दिया है, आ, तो ये वन के नीचे तो वन तो होता ही है, इतना तो आपको ही पता है। Rational number P upon Q form में होता है, राइट। तो इसके नीचे भी वन होता है, ठीक है। अब देखो सबको कैसे सॉल्व करता हूं स्टेप बाय स्टेप, आंखें भी मतलब पलके भी झपकाना मत, नहीं तो कुछ चीज छूट जाएगा। अब यहां पर दोस्तों मैं लिखने जा रहा हूं कि वन अपॉन वन है और एट एट जा सिक्सटी फोर है, नीचे वन वन थ्री दिया है तो वन वन थ्री का स्क्वायर निकालने की जरूरत नहीं है। क्यों निकालने की जरूरत नहीं है, रूट में दिया है तो स्क्वायर दिया है तो स्क्वायर की वजह से रूट जो है वो कैंसिल हो जाएगा। तो यहां पर रूट वन वन थ्री जो है यहां पर वन वन थ्री आ जाएगा, ठीक है। नीचे one upon one minus seven seven जा फोर्टी नाइन और यहां पर रूट वन वन थ्री जो है वो रूट हट जाएगा क्योंकि बाहर स्क्वायर दिया है। इतना क्लियर। अब क्या करेंगे दोस्तों, प्लस और माइनस होता है और नीचे का डिनोमिनेटर सेम नहीं होता है, तो हम क्या करते हैं एलसीएम लेते हैं या फिर दोस्तों क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, दोनों सेम ही हैं। तो यहां पर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या करूंगा दोस्तों, वन वन थ्री मल्टीप्लाई वन क्या होगा, one one three minus one multiply sixty four, तो यहां पर सिक्सटी फोर और नीचे वन वन थ्री, मतलब राइट लेफ्ट और बीच में टकरार, ठीक है। अब यहां पर नेक्स्ट देखिए, यहां पर मैं कलर चेंज कर लेता हूं, यहां पर हाँ one one three multiply one, one one three minus one multiply forty nine, यहां पर forty nine whole upon one one three. अब डिनोमिनेटर दोस्तों जो है वो कैंसिल हो जाएगा आपका, तो ये वन वन थ्री और ये वन वन थ्री कैंसिल हो गया। अब यहां पर क्या है दोस्तों, वन वन थ्री माइनस sixty four कितना होगा दोस्तों, फोर्टी नाइन होगा, और वन वन थ्री माइनस forty nine क्या होगा दोस्तों, आपका सिक्सटी फोर होगा, और ये हो गया आपका आंसर। बहुत ही सिंपल तरीके से।
उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सम आप समझ गए हो। अगर समझे या नहीं समझे ये आपको बताना हो तो प्लीज कमेंट में बताइए आपको, और वीडियो पसंद आता हो तो लाइक कर दीजिए क्योंकि आप भूल जाते हो आप लोग, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको इसी चैनल में मिलते रहेंगे। आगे बढ़ते दोस्तों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने आ रहा है, देखिए ये रहा ये सम। ये सम दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपके सामने देखिए यहाँ पर कौन सा करवा दिया मैंने, सेवन हो गया। अब ये क्वेश्चन नंबर एट है, question number eight, question number eight, right. अब क्वेश्चन नंबर एट में आप देखोगे अगर तो यहां पर कुछ अलग तरीके का सम है। यहां पर दिया हुआ है if three cot A equal to four, okay ये इंफॉर्मेशन दिया है और बोला है check whether one minus tan square theta upon one plus tan square A equal to cos square A. मैंने पहले थीटा कहा, थीटा नहीं है, one minus tan square A है। क्लियर? चलो अब आपको क्या करना है, ये इक्वल है या नहीं है ये चेक करना है। मतलब जब भी ऐसे इक्वल में चेक करने कहेंगे तो एक चीज आ जाता है एलएचएस और आरएचएस। एलएचएस क्या होता है दोस्तों, लेफ्ट हैंड साइड, और आरएचएस क्या होता है, राइट हैंड साइड। जब लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों इक्वल हो जाते हैं तो आप बोल सकते हो कि ठीक है, अगर इक्वल नहीं है तो नहीं है, समझे आप। चलो स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों ये टेन कॉस साइन दिया है, कैसे निकालेंगे? क्योंकि दोस्तों आपको पता है बहुत ही बुद्धिमान इंसान ने कहा है क्वेश्चन के ही अंदर आंसर छुपा होता है, आपको निकालने की देर होती है। तो यहाँ पर जो दिया हुआ है, ध्यान दोगे आप अगर यहाँ पर, तो ये जो दिया है, ये इंफॉर्मेशन जो दिया हुआ है ये आपका हिंट है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, मैं लिखने जा रहा हूं यहाँ पर कि three three cot A equal to four मैंने लिख दिया। अब यही चीज को थोड़ा मॉडिफाई कर में दिया हुआ है, थोड़ा अलग वे में लिखेंगे हम लोग। ये जो कॉट है, cot A equal to three जो है मल्टीप्लाई में है, डिवीजन फॉर्म में आ जाएगा, इधर आएगा तो, तो फोर अपॉन थ्री ये मैंने लिख लिया यहाँ पर। क्लियर हो गया है? आगे बढ़ते हैं। अब इसी चीज को क्या करना पड़ेगा दोस्तों, एक सुंदर सा डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा। तो एक सुंदर सा डायग्राम मैं यहां पर ड्रॉ करता हूं, कुछ इस तरह से ड्रॉ करता हूं। ये देखिए ड्रॉ कर लिया मैंने, ये 90 डिग्री कर दिया। अब अल्फाबेट ए दिया है कॉट के अंदर, तो यहां पर ए लिखेंगे, ए लिख दिया यहां पर, यहां पर बी और यहां पर सी लिख दिया। इतना क्लियर। अब क्या करना होता है दोस्तों, ये जो इंफॉर्मेशन दिया है cot A equal to four upon three दिया है, इसको स्प्लिट करेंगे। तो स्प्लिट कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर, यहाँ लिखूंगा कॉट ए, और कॉट का Formula अगर नहीं आता है तो टेन का Formula आता है, अपोजिट अपॉन एडजेसेंट, तो कॉट का क्या होगा, उल्टा हो जाएगा। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग एडजेसेंट अपॉन यहाँ पर अपोजिट, ये हो गया। अब ध्यान दोगे दोस्तों तो यहाँ पर ए दिया है, तो ए के सामने अगर खड़े हो जाओगे तो ये साइड क्या होगा, ये साइड आपका हो जाएगा ऑपोजिट हो जाएगा। और ये जो है पुष्पा है, पुष्पा मतलब ना झुकेगा ना बदलेगा। कौन बदलेगा नहीं, 90 डिग्री वाला कभी बदलेगा नहीं, ये हमेशा हाइपोटेनस होगा। चेंजेस क्या होते हैं, अपोजिट एडजेसेंट में चेंजेस होते हैं। अगर यहाँ पर कॉट ए की जगह कॉट सी होता तो ये ए बी क्या हो जाता, ऑपोजिट हो जाता। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कॉट ए दिया है तो बी सी आपका ऑपोजिट हो गया, ये आपका एडजेसेंट हो गया। क्लियर।
अब एडजेसेंट का देखिए यहाँ पर अल्फाबेट क्या है, मतलब यहाँ पर, यहाँ पर है ए बी है और ऑपोजिट का क्या है दोस्तों, बी सी है, तो यहाँ पर मैं बी सी लिख देता हूँ और यहाँ पर फोर अपॉन थ्री जो दिया हुआ वो मैंने लिख लिया मैंने। अब अगर ध्यान दोगे अगर तो ए बी आपका वैल्यू दोस्तों फोर आ गया और बी सी का वैल्यू कितना आ गया, थ्री आ गया है। अब आपको क्या निकालना है, ए सी निकालना है। फिर से बता रहा हूं दोस्तों, जो भी ट्रायंगल के अंदर 90 डिग्री होगा with the help of principle of Pythagoras आप कोई एक साइड इजीली निकाल पाओगे अगर दो साइड दिया है तो। तो यहां पर लिखता हूं मैं A C square equal to A B square plus B C square. दोस्तों ए सी का वैल्यू नहीं पता तो मत लिखिए, ए बी का वैल्यू दिया है फोर तो यहाँ पर लिखिए, बी सी का वैल्यू थ्री दिया है यहाँ पर लिख लिया। अब देखिए इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो फोर का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होगा, तो यहाँ पर सिक्सटीन लिखता हूँ। थ्री का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, थ्री का स्क्वायर होगा थ्री थ्री ज़ा नाइन होगा, तो यहाँ पर मैं नाइन लिखता हूँ और इन दोनों को क्या करेंगे, प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर 16 प्लस 9 क्या होगा दोस्तों, 25 होगा, तो यहाँ पर 25 लिख दिया। अब यहाँ पर इसका स्क्वायर रूट निकालें, क्योंकि हमें क्या चाहिए, एसी चाहिए, एसी स्क्वायर नहीं चाहिए, राइट। तो यहाँ पर स्क्वायर रूट निकालने पर ये 5 हो जाएगा, ठीक है, ये 5 हो गया। अब यहाँ पर लिख दिया हाइपोटेनस जो है 5 है, चलो ये हो गया। अब हमें मटेरियल क्या रेडी करना है, टेन, कॉस, साइन, ये सब रेडी करना है। चलिए रेडी करते हैं। सबसे पहले ये कॉट दिया है, तो देखो ये कॉट दिया है तो इसी को मैं यहाँ पर टेन ए बदल सकता हूं मैं, क्योंकि कॉट ए और टेन ए दोनों ऑपोजिट ले सकते हैं। तो यहाँ पर फोर अपॉन थ्री है तो यहाँ पर थ्री अपॉन फोर ले सकता हूं, हाँ या ना? अगर नहीं समझे तो समझाता हूं। यहाँ पर ए दिया है तो ए के सामने खड़े हो जाओगे तो ऑपोजिट आपका थ्री है और एडजेसेंट आपका फोर है, तो थ्री अपॉन फोर आ गया। और मैंने किया क्या, कॉट का उल्टा कर दिया टेन, क्योंकि दोनों के अल्फाबेट दोस्तों सेम थे। अब यहां पर कॉस निकालना है, तो यहां पर मैं लिखता हूं कॉस ए, तो कॉस ए Formula क्या होगा, एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो यहां पर लिखता हूं एडजेसेंट अपॉन हाइपोटेनियस। तो ए के सामने खड़े होंगे, ए के सामने खड़े होंगे, सामने वाला ऑपोजिट होगा, तो ए बी क्या होगा दोस्तों, एडजेसेंट होगा आपके लिए। तो यहां पर मैं लिखता हूं ए बी, और हाइपोटेनस क्या होगा दोस्तों, आपके लिए एसी होगा, तो यहां पर एसी लिखता हूं। ए बी का वैल्यू क्या होगा दोस्तों, ए बी का वैल्यू फोर होगा, तो यहां पर मैं फोर लिखता हूं, और एसी का वैल्यू दोस्तों फाइव है, तो यहां पर फाइव लिखा, ठीक है, ये हो गया। अब साइन निकालना है, तो यहां पर साइन ए, ठीक है, साइन का Formula क्या होता है दोस्तों, अपोजिट अपॉन हाइपोटेनियस होता है। तो हाइपोटेनियस देखिए आपका एसी है, तो यहां पर एसी लिखा। अपोजिट क्या है दोस्तों, आपका बीसी है, तो यहां पर मैं बीसी लिखता हूं, ठीक है। बीसी का वैल्यू थ्री है और एसी का वैल्यू फाइव है। ये सब मटेरियल मैंने रेडी कर लिया मैंने। अब यहां पर शुरू करते हैं सम का सिलसिला। सबसे पहले यहां पर जो दिया हुआ है वो फाइंड कर लेते हैं हम लोग, एल एच एस मतलब लेफ्ट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा हुआ है वन माइनस यहां पर टेन स्क्वायर ए, हाँ, whole upon one plus tan square A. चलो अब टेन का वैल्यू को पता है थ्री अपॉन फोर है, वैल्यू पुट करते हैं।
वन माइनस यहाँ पर थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर, यहाँ पर one plus three upon four का होल स्क्वायर। अब दोस्तों इसको मैं पिछले स्लाइड में लिखता हूं मैं, ठीक है, आगे वाले स्लाइड में लिखता हूं, तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए अभी से, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर वन दिया है तो नेक्स्ट स्लाइड में लिखूंगा मैं यहाँ पर आ, वन लिखूंगा, माइनस यहाँ पर दोस्तों थ्री अपॉन फोर का होल स्क्वायर दिया है तो थ्री का स्क्वायर क्या होगा, नाइन होगा, और फोर का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, सिक्सटीन होगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे हम लोग, नाइन अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। अब यहाँ पर देखोगे तो one plus three upon four का होल स्क्वायर दिया है, तो यहाँ पर देखो यहाँ लिखेंगे वन प्लस सेम ही तो है थ्री अपॉन फोर, तो नीचे लिखेंगे यहाँ पर हम लोग नाइन अपॉन सिक्सटीन। अब दोस्तों आपको पता है, मैंने कहा आपको मैंने कि रेस, रेशनल नंबर जो होते हैं उसके नीचे वन तो होता ही है, तो यहाँ पर वन जो सिंगल है यहाँ पर इसके नीचे वन तो होगा ही हमारे पास, तो यहाँ पर वन लिख दिया। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे हम लोग, सिक्सटीन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे पहले, तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन माइनस वन मल्टीप्लाई बाय नाइन करोगे तो यहाँ पर नाइन हो जाएगा और यहाँ पर सिक्सटीन होल अपॉन होल अपॉन यहाँ पर ध्यान दोगे तो सिक्सटीन वन जा sixteen plus one multiply nine nine हो गया, सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन कर दिया। अब यहाँ पर दोस्तों आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर क्या हो रहा है, सिक्सटीन सिक्सटीन जो है कैंसिल हो जाएगा, डिनोमिनेटर कैंसिल हो गया। अब यहाँ पर सिक्सटीन जो है माइनस करेगा नाइन के साथ कितना होगा दोस्तों आपका, देखिए सिक्सटीन माइनस नाइन करोगे जल्दी बताओ कितना होगा, सेवन होगा, तो यहाँ पर सेवन लिख दूंगा मैं, और सिक्सटीन प्लस नाइन कितना होगा दोस्तों, ट्वेंटी फाइव होगा, तो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव लिख दिया और ये हो गया मेरा लेफ्ट हैंड साइड। अब मुझे निकालना है राइट हैंड साइड निकालना है, तो राइट हैंड साइड में क्या दिया है दोस्तों यहाँ पर cos square A minus sine square A, तो यहाँ पर लिखता हूं मैं cos square A minus sine square A, ये मैंने लिख दिया मैंने। अब ध्यान दीजिए, अब कॉस क्या है दोस्तों, यहां पर देखोगे तो कॉस का वैल्यू दोस्तों क्या है, फोर अपॉन फाइव है, तो यहां पर लिखूंगा मैं फोर अपॉन फाइव का होल स्क्वायर। साइन क्या है दोस्तों, साइन देखिए यहां पर थ्री अपॉन फाइव है, तो यहां पर लिखूंगा मैं थ्री अपॉन फाइव का होल स्क्वायर। अब फोर का स्क्वायर क्या होगा दोस्तों, सिक्सटीन होगा, तो फोर फोर जा सिक्सटीन लिख दिया। फाइव का स्क्वायर क्या होगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव होगा, तो यहां पर ट्वेंटी फाइव लिख दिया मैंने। थ्री थ्री जा क्या होगा, नाइन होगा, तो यहां पर नाइन लिखा। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब दोस्तों आपको दिमाग में आएगा कि पिछला देखिए यहाँ पर माइनस प्लस था, तो माइनस प्लस जब भी होता है हम एलसीएम निकालते हैं, राइट, या फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, तो यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना होगा नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। ये कंसेप्ट आप सीख लीजिए, क्योंकि इसका डिनोमिनेटर दोस्तों दोनों सेम है, तो आपको निकालने की कोई जरूरत नहीं है। दोनों डिनोमिनेटर सेम है तो एक बार लिखेंगे इस तरह से, और फिर ऊपर जो है सिक्सटीन माइनस नाइन लिख दिया, ठीक है। अब दोस्तों आप देखोगे तो सिक्सटीन माइनस नाइन क्या होगा दोस्तों, सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव होगा, और ये देखिए आपका LHS equal to RHS दोनों इक्वल हो गया। तो यहां लिखोगे therefore LHS is equal to RHS। अब दोस्तों कुछ जो सिली मिस्टेक करते हैं स्टूडेंट एग्जाम के अंदर वो आपको बता दूं, ये LHS और RHS को दोनों सेम टू सेम करते रहते हैं, मतलब LHS इस तरह से RHS इस तरह से। मतलब कहने का ये है कि एग्जाम के अंदर ये जो दिया हुआ है, ध्यान देना जो सिखा रहा हूं एकदम मैं, सिली मिस्टेक करके मत आना, ये जो दिया हुआ है इसी को साइड बाय साइड करते रहते हैं, राइट। अगर आपको लास्ट में जाकर नॉट इक्वल टू आ गया तो क्या करोगे आप? अगर ऐसे करोगे तो एग्जाम में क्या लगेगा, ये तो भाई मास्टर आदमी है, इसको पहले से ही पता है कि दोनों इक्वल होगा, मार्क्स नहीं मिलेगा। तो आपको LHS और RHS सेपरेटली सॉल्व करना है और फिर कंपेयर करना है कि whether LHS is equal to RHS और है या नहीं, आपको चेक करना है। क्लियर हो गया? चलो सारा को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा बताओ मेरे को। तो दोस्तों आज की वीडियो में देखिए आपके सामने देखिए ये क्वेश्चन नंबर आपको सिक्स सॉल्व करवाया, सेवन सॉल्व करवाया और एट सॉल्व करवाया, ठीक है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। दोस्तों आपके सामने फिर से नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 8.1 का क्वेश्चन नंबर 9 और क्वेश्चन नंबर 10। और आपको बताना चाहूंगा इस एक्सरसाइज के अंदर एक्सरसाइज 8.1 में क्वेश्चन नंबर 10 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों उसका शॉर्टकट ट्रिक सिखाऊंगा। तो दोस्तों सीखते रहिए, सिखाते रहिए और ऐसे ही प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों thank you so much, bye dear student.